besan ki chakki, अगर ये आपसे कभी परफेक्ट नहीं बनती है तो आज के बाद आपसे हमेशा ही अच्छी बनेगी। और ये मेरी मम्मी की रेसिपी और जिसने भी आज तक मेरे मम्मी के हाथ की besan ki chakki खाई है सबने इतनी ज़्यादा तारीफ़ करी है। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको चाहिए मोटा बेसन। तो उसके लिए मैं क्या कर रही हूँ, मैंने यहाँ पे दो कप ले लिया है चना दाल। चना दाल को पहले हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे दो घंटे के लिए धूप में भी रख सकते हैं या फिर आप इसे इस तरीके की भारी तले की कढ़ाई में डाल के ड्राई रोस्ट कर सकते हैं। कब तक ड्राई रोस्ट करना है, जब हम इसे टच करें और ये हमें गर्म लगे ना, बस उतना ही ड्राई रोस्ट करना है, तकरीबन तीन से चार मिनट बस। उसके बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे और चना दाल को ठंडा होने देंगे, बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे इसे आने देंगे। जब चना दाल बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो जाए ना, तब इसे मिक्सर जार में डाल के हल्का दरदरा पीस लेना है। बिल्कुल फाइन नहीं पीसना है, हल्का दरदरा रखना है इसे हमें, क्योंकि हमें मोटा बेसन चाहिए। और मोटी वाली छलनी से हम इसे छान लेंगे। आटे वाली छलनी से, जो बड़ी वाली छलनी होती है ना, उससे आपने इसे छानना है। और इसका जो पार्टिकल्स बचे ना, उसे वापस से आपको ग्राइंड करना है और फिर से इसे छान लेना है। इसमें कोई भी मोटे टुकड़े हमें नहीं चाहिए। तो यहाँ पे ये दिख रहा है, इसे हम वापस से पीसेंगे और फिर से इसे हम छान लेंगे। तो कुछ इस तरीके से हमारा बेसन बनके तैयार हो जाएगा। तो उस बेसन में से मैंने दो कप बेसन लिया है। दो कप बेसन में आपको दो बड़े चम्मच घी डालना है और घी आपको गर्म करके डालना है। एकदम गर्म घी होता है ना, वही आपको यहाँ पे डालना है। एक कप में एक बड़ा चम्मच, दो कप में दो बड़े चम्मच। अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। बेसन का एक एक दाना घी के साथ कोट हो जाना चाहिए। तो हाथों से इस तरीके से रब करते हुए इसे मिक्स कीजिए। एक से दो मिनट अच्छे से आपने मिक्स करना है। देन आपने गुनगुना दूध लेना है, ना गरम ना ठंडा, गुनगुना दूध के साथ इसका हमें आटा लगाना और इसका आटा एकदम हार्ड लगाना है। दूध के साथ आटा क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि इससे उसमें मावे वाला फील आएगा। हम मावे के बिना बना रहे हैं बट स्टिल दूध के साथ इसका आटा लगाने से इसमें बिल्कुल मावे वाला स्वाद हमें आएगा। आप चाहे तो गुनगुने पानी के साथ भी लगा सकते हो। आटा एकदम टाइट लगाना है। अब इसकी हमें इस तरीके की मुठिया बना लेनी है, एकदम टाइट टाइट बनानी है, ये घी में जाके खुलनी नहीं चाहिए, तो आपने इसे टाइट ही बनाना है। आटा सॉफ्ट बिल्कुल भी नहीं लगाना है, जितना हार्ड आटा आप लगा सकते हो ना उतना हार्ड आटा आप लगा लीजिए। इस तरीके से दबा दबा के इसकी मुठिया आप बना लीजिए। अब इनको हमें फ्राई करना है। तो मैंने आधा कप घी गर्म होने रखा है। घी जैसे ही हल्का गर्म हो जाए ना, ज़्यादा गर्म नहीं करना, हल्का गर्म करना है, उसमें हमें ये मुठिया डाल देनी है। फ्लेम एकदम कम कर देनी है और कम फ्लेम पे हमें इन्हें फ्राई करना है जब तक कि इनका कलर गोल्डन ब्राउन ना आ जाए। एक से दो मिनट पहले हम फ्राई होने देंगे, फिर इस तरीके से इन्हें पलटते रहेंगे और चारों तरफ से इसे इवनली हमें फ्राई कर लेना है गोल्डन ब्राउन कलर आने तक। सारी जो मेहनत है ना वो अभी होगी। अगर अभी आपने फ्राई करते टाइम फ्लेम हाई रख ली या कम फ्राई किया ना तो बाद में आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, जो आपका हाथ भी दर्द होगा और आपको फिर ऐसा लगेगा कि नहीं बहुत टफ है। तो इस टाइम आप कम फ्लेम पे इसे इस तरीके से उलटते पलटते जाइए और इवनली फ्राई कर लीजिए। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, स्टिल आपका काम बहुत ईजी हो जाएगा। तो इस पर आप देख सकते हो ब्राउन कलर आने लग गया है। जहाँ जहाँ हल्का हल्का कलर है उसको हम घी में लेके जाएंगे और उसे भी हम ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अभी इस तरीके का कलर जो है ना वो हमें चाहिए। जब आपको इस तरीके का कलर मिल जाए ना, इवनली फ्राई हुआ मिल जाए, बस तब आपको फ्लेम को बंद कर देना है और इन्हें आपको बाहर निकाल लेना है। इन्हें अब ज़्यादा देर घी में नहीं छोड़ना है। तो घी को झाड़ते हुए हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे और इसी घी में हम आगे का प्रोसेस करेंगे। आपको अलग से घी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये सारी मुठिया हमने निकाल ली है। अब इन्हें हमें ठंडा होने देना है। अभी ये बहुत गर्म है तो आप इसे पंखे के नीचे रख दीजिए। 10 से 15 मिनट में ये ठंडी हो जाएगी। और जब ये ठंडी हो जाए ना तो पहले हाथों से आप इसे क्रश कर लीजिए, जितना आपसे हाथों से होता है, हल्का मोटा मोटा रहेगा तो चलेगा। उसके बाद मिक्सर जार में डालना है और इसे 10 से 15 सेकंड के लिए पीस लेना है। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, हार्डली 15 से 20 सेकंड आपको इसमें लगने वाले हैं और ये पिस जाएगा। उसके बाद उसी मोटी वाली छलनी से आपको इसे छान लेना है और जो भी मोटे पार्टिकल्स बचे उसे वापस से हमें पीसना है और वापस से छान लेना है। सेम प्रोसेस हमें करनी है जो हमने पहले करी थी ना, वही करनी है। ये आप देख सकते हो ना मोटे मोटे दाने हैं, इनको हम वापस मिक्सर के जार में डालेंगे और छान लेंगे, पीस लेंगे, फिर छान लेंगे। बेसन का मिक्सचर तैयार हो चुका है। अभी कढ़ाई में जो घी बच गया था ना, उसी घी में, घी को हमने गर्म होने रखा है, बस गर्म होने रखा ही है, फ्लेम कम है। इसमें हम ये बेसन का मिक्सचर डालेंगे और 4 से 5 मिनट के लिए इसे सेकेंगे। आपको ज़्यादा नहीं सेकना है क्योंकि ऑलरेडी हमने इसे फ्राई कर लिया है तो इसका सारा कच्चा फ्लेवर निकल चुका है। बस इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाए ना, हल्का बादामी कलर आ जाए ना, उतना ही हमें इसे सेकना है, ज़्यादा नहीं सेकना है। जैसा मैंने बोला ये ऑलरेडी सिका हुआ है तो घड़ी में देख के 4 से 5 मिनट सेक लीजिए, नहीं तो इसका कलर जब आपको हल्का सा ऐसा लगे ना, जो हमने डाला है उससे थोड़ा सा चेंज हो गया, बस तभी आपने फ्लेम को बंद कर देना है और इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब बारी आती है इसकी चाशनी बनाने की। तो 2 कप बेसन लिया है तो 1 कप हमें चीनी लेनी है, बारीक वाली जो चीनी है वही मैंने ली है, और इसमें 3/4 कप हम पानी डालेंगे। सबसे पहले पानी को हम पकने देंगे, चीनी मतलब घुलने देंगे। जब चीनी अच्छे से घुल जाएगी तो फ्लेम हमें हाई रखनी है और एक तार की चाशनी हमें बना लेनी है। अगर चाशनी में गंदगी है तो आप दूध डाल के गंदगी को क्लीन कर सकते हो। और उसके बाद आपको चक्की में जो कलर चाहिए आप वो कलर डाल सकते हो। आप चाहे तो थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल सकते हो, नहीं केसर डाल सकते हो, केसर फूड कलर या फिर ऑरेंज फूड कलर जो आपने पसंद है आप वो डाल दीजिए। और इसमें फ्लेवर के लिए हम डालेंगे एक चम्मच भर के इलायची पाउडर। आप चाहे तो कम ज़्यादा कर सकते हो, कम्प्लीटली आप पे है ये। और चाशनी को उबलने के बाद चार से पाँच मिनट हम पकने देंगे। अभी चेक कैसे करना है, ये हाथों पे स्टिकी होनी चाहिए और एक तार इस तरीके से बनना चाहिए। एक तार जब आपको लगे ना हाँ अच्छा वाला एक तार बन रहा है, अगर ये आपसे गलती हो भी जाती है तो भी मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी कि आपको उसे किस तरीके से ठीक करना है। अब बस एक तार की चाशनी बनते ही गर्मा गर्म चाशनी हमें बेसन में डाल देनी है और मिक्स कर देना है। अभी हम बात करते हैं अगर चाशनी पतली रह गई, पतली रह गई तो चक्की जमेगी नहीं, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, इसे वापस से कढ़ाई में डालना है, तीन चार मिनट के लिए भून लीजिए, देन आप चक्की जमाएंगे तो जम जाएगी। अगर चाशनी एक तार से ज़्यादा गाढ़ी हो गई तब क्या करना है, उस केस में आप बेसन के मिक्सचर में गुनगुना दूध डाल दीजिए, उसे मिक्स कीजिए, देन आप चक्की जमाओगे तो भी आपकी चक्की आराम से जम जाएगी। पंद्रह बीस मिनट के लिए हमने इस मिक्सचर को छोड़ दिया था। अभी चक्की सेट होने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुकी है। ग्रीस करी हुई प्लेट में हम ये मिक्सचर डाल देंगे। अब आपको चक्की मोटी पसंद है, पतली पसंद है, उस अकॉर्डिंग आप इसे फैला लीजिए, अच्छे से दबा दबा के फैला लीजिए। ऊपर से आप कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल दीजिए, ये ऑप्शनल है, अगर आपको चाहिए तो आप डालिए, नहीं आप बेसन के मिक्सचर में भी ड्राई फ्रूट्स मिला सकते हो, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो। आप चांदी का वर्क भी लगा सकते हो। हम लोग चांदी का वर्क नहीं खाते हैं तो मैं नहीं लगा रही हूँ, मैंने सिर्फ इसको बादाम के इस कतरन के साथ सेट होने रखा है। अब आप इसे आ, देख लीजिए कब ये सेट हो, मोस्टली तो आधे से एक घंटे में ये सेट हो जाएगी, नहीं तो तीन चार घंटे, उससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। उसके बाद आप इसमें कट लगा दीजिए। अब चक्की आपको जिस भी साइज़ की चाहिए उस साइज़ के आप इसमें कट लगा दीजिए और बहुत ही आसानी से ये डीमोल्ड हो जाएगी और ये एक महीने तक भी एज इट इज़ रहेगी, ऐसी ही सॉफ्ट रहेगी, ऐसा लगेगा आपने आज ही बनाई है, इतनी ज़्यादा फ्रेश रहेगी। तो इस दिवाली आप ये रेसिपी ट्राई ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको कैसी लगी, और ये भी ज़रूर बताना कि आपकी दादी, नानी, मम्मी वगैरह ऐसे ही बनाते हैं क्या, या उनकी कोई और रेसिपी है तो वो भी आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।